आप सभी लोगों का स्वागत है एक बार फिर से KJ CLASSES के यूट्यूब चैनल पर। हाँ, थंबनेल आपने बिल्कुल सही पढ़ा। इस तरह के Notice आ रहे हैं कि जिससे कि आपकी रूह कांप जाएगी, आपको रिप्लाई देने के अंदर दिक्कत होने वाली है। सर ऐसा क्या हो गया Notice में? जरा मैं आपको दिखाने वाला हूँ कि जो लोग G S T R nine C भर रहे हैं, जो लोग G S T R nine भर रहे हैं, उन्हें कैसे कैसे सवालों का जवाब देना पड़ सकता है। सर ऐसा क्या हो गया, जरा बताता हूँ मैं। देखो ध्यान से समझना। अगर आपके प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में, अगर आपके ट्रेडिंग और प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में, सर ये GST वालों को कैसे पता लगता है? भाई जब आप अपनी G S T R nine C file करते हो तो G S T R nine C file करने में आपको अपना प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट और Balance Sheet लगानी होती है। और वो क्या करते हैं, उसी Balance Sheet को, उसी प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट को Download कर लेते हैं और उसकी जांच करते हैं। और जांच करने पे बताया गया है कि जी आपको फ्रेट, ठीक है ना, जांच पर पाया गया है कि अस्सी हज़ार रुपये का फ्रेट जिस पर वस्तु एवं सेवा कर अधिनियम के अंतर्गत बारह परसेंट की दर से कर देता है, उक्त की जमा स्थिति स्पष्ट नहीं है। मतलब कि अगर आपके प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में फ्रेट का खर्चा है तो अगर वो फ्रेट का खर्चा डेबिट साइड में है तो उस पर ये आपसे आरसीएम की लाइबिलिटी मांगेंगे। अगर वो फ्रेट का खर्चा क्रेडिट साइड में है तो उस पर आपसे ये GST मांगेंगे। तो अगर आपके पी एंड एल में, ठीक है ना, अगर आपके पी एंड एल में कोई भी फ्रेट का खर्चा है तो उसे जरा ध्यान से समझ लेना, उसमें आपको दोनों जगह पर जवाबदेही देनी होगी। तो इस पॉइंट का रिप्लाई क्या देना है? इस पॉइंट का सर रिप्लाई ये देना है, कमेंट बॉक्स में लिखकर बताओ क्या क्या रिप्लाई देते हो इस पॉइंट का। अरे भाई सिंपल रिप्लाई है, जो अगर डेबिट साइड में है तो डेबिट साइड में जो भी है तो आप बता दो कि जी मैंने इस पर आरसीएम पे कर दिया है। और अगर आपने आरसीएम पे नहीं किया है तो आपको ये बताना पड़ेगा कि भाई आरसीएम पे क्यों नहीं किया। क्या ये साढ़े सात सौ वाली फ्रेट है जो पहले साढ़े सात सौ की लिमिट हुआ करती थी, या ये एग्जेम्प्ट की फ्रेट है? तो आपको ये बताना पड़ेगा कि आपने फ्रेट पर आरसीएम जमा किया तो कितना किया, क्यों किया, क्यों नहीं किया, ये चार सारी कहानी बतानी पड़ेगी। अगर इनकम साइड में फ्रेट की इनकम ले रखी है तो आपको बताना पड़ेगा कि भाई सेक्शन पंद्रह दो के हिसाब से, ठीक है ना, या सेक्शन सेवन के हिसाब से आपने इसके ऊपर टैक्स क्यों नहीं दिया। अगली चीज, अगली चीज है कि अगर आपके पी एंड एल अकाउंट में, अगर आपके पी एंड एल अकाउंट में लीगल एंड प्रोफेशनल नाम का खर्चा है, तो ये आपसे कहेंगे कि भाई अगर ये लीगल एंड प्रोफेशनल नाम का खर्चा है तो हमें तो ऐसा लगता है ये खर्चा वकील साहब का है, एडवोकेट साहब का खर्चा है। अरे भाई लीगल एंड प्रोफेशनल क्या सिर्फ और सिर्फ वकील साहब ही होते हैं, क्या सीए साहब नहीं होते क्या? तो इन्होंने कहा भाई देखो हम तो वकील साहब मानकर चल रहे हैं कि आपने वकील साहब को फीस दी तिरालीस हज़ार रुपये की, तो आप इस पर आरसीएम के अंदर टैक्स जमा करवाएं अट्ठारह परसेंट। तो इसका क्या रिप्लाई दोगे, कमेंट बॉक्स में लिखकर बताओ। अरे भाई इसका तो सिंपल रिप्लाई दे देंगे, सर ये वाली फीस तो हमने अपने सीए साहब को दी थी, वकील साहब को नहीं दी। और सीए साहब को जब हमने फीस दी तो सीए साहब पर तो आरसीएम है ही नहीं, वकील साहब पर है। और अगर वकील साहब को भी दी तो लीगल सर्विस के लिए नहीं दी, क्योंकि आरसीएम तो सिर्फ लीगल सर्विस पे है। ठीक है, अब ये देखो, अब मैं तुम्हें दिखाना चाहूँगा डिपार्टमेंट की सबसे बड़ी गलती। अरे सर डिपार्टमेंट की गलती क्यों दिखाते हो, डिपार्टमेंट वाले आपसे नाराज़ हो जाएंगे। नहीं भाई साहब, मैं डिपार्टमेंट की गलती इसलिए दिखाता हूँ कि जब आप किसी क्लाइंट को Notice भेजें, आपका उसमें नाम आता है नीचे, तो अपनी पद की मर्यादा रखने के लिए आप उस Notice को दो बार चेक करें, ठीक है, तीन बार चेक करें। सर इतना समय कहाँ होता है चेक करने का, तो असेसी की भी मजबूरी है, प्रोफेशनल की भी मजबूरी है, उस पर भी समय नहीं होता, तो उसकी भी गलतियाँ माफ़ कर दे तो मैं आपकी गलतियाँ माफ़ कर दूंगा। इन्होंने क्या लिखा है, इन्होंने सेक्शन सोलह टू डी का रेफरेंस दिया है। सेक्शन सोलह टू डी क्या होता है, कोई बताएगा मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर? अरे सर नहीं पता, हमारा कोर्स ले लो ऐप पर जाकर, वहां पे सारा पता लग जाएगा। जो सेक्शन सोलह टू डी है और आगे चल के इन्होंने एक सौ अस्सी दिन की बात कर दी, तो भाई ये तो दोनों ही आपस में कॉन्ट्राडिक्ट है। सेक्शन सोलह टू डी और one eighty two, one eighty days, ये दोनों अलग अलग बात है। सर कैसे अलग अलग बात है? भाई वन एट्टी डेज की जो बात लिखी हुई है वो सेकंड प्रोविजो में लिखी हुई है। तो पहली गलती तो ये है कि भाई जो आप ये कमी निकाल रहे हो, ये कमी निकालते समय आप सेक्शन सही से कोट नहीं कर रहे। तो भाई मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि सेक्शन आप सही से कोट किया करो, क्योंकि हम आपसे ये अनुरोध करते हैं, हम आपसे इतनी हमारी इच्छा रहती है कि आप अगर सेक्शन लिख रहे हैं तो सही लिखें, क्योंकि ऐसा ऐसी तो इसी सेक्शन को ढूंढेगा। ठीक है, चलो कोई बात नहीं, सेक्शन गलत लिख दिया। इसके बाद इन्होंने क्या लिखा है कि भाई आपकी Balance Sheet में अस्सी लाख रुपए के क्रेडिटर है। तो भाई Balance Sheet में अस्सी लाख रुपए के क्रेडिटर हो सकते हैं, कोई बड़ी बात नहीं। वो कह रहे हैं कि या तो आप ये बताओ, आप या तो ये बताओ कि भाई आपने इनकी पेमेंट एक सौ अस्सी दिन में कर दी, और अगर एक सौ अस्सी दिन के अंदर आपने इसकी पेमेंट नहीं करी तो हम इस पर आईटीसी रिवर्स करवाएंगे।
आईटीसी रिवर्स कराएंगे। और जो लाइन लिखी है, लाइन को मैं तीन बार पढ़ चुका हूँ, मुझे समझ ही नहीं आ रही। ये कह रहे हैं उक्त धनराशि पर प्राप्त की गई आईटीसी क्यों ना रिवर्स की जाए। यहाँ तक समझ आ गया। आरआईटीसी, ठीक है ना, आरआईटीसी रिवर्स की दर बारह प्रतिशत की दर से होगी। मेरे हिसाब से ये लिखना चाह रहे हैं कि इंटरेस्ट की दर बारह प्रतिशत होगी। अब ये जो इंटरेस्ट की दर बारह प्रतिशत लाए, ये मुझे नहीं पता कहाँ से लाए, या जो ये बारह प्रतिशत लेकर आए ये कहाँ से लाए मुझे नहीं पता। और इसके ऊपर इन्होंने क्या करा, जो रिवर्सल करा आईटीसी का, तो दस लाख रुपए को तो रिवर्सल दिखा दिया, दस लाख रुपए को तो रिवर्सल दिखा दिया। किस चीज पर भाई? अस्सी लाख के क्रेडिट पे, और दस लाख रुपए का ब्याज लगा दिया। तो मतलब कि क्लाइंट को सीधा सीधा बीस लाख रुपए का Notice भेज दिया। अब ऐसे Notice को देखकर तुम बताओ क्लाइंट का हार्ट अटैक होगा या नहीं होगा? इस बीस लाख रुपए के Notice में, ठीक है ना, यहाँ पर इस चीज़ को समझना चाहिए कि भाई यहाँ पर इन्होंने सारी चीज़ें, ठीक है ना, यहाँ पर सारी चीज़ें, ठीक है ना, इन्होंने असेसी के अगेंस्ट कर दी। अब यहाँ पर असेसी की क्या गलती है? असेसी की एक गलती है जो मुझे लगती है। असेसी को जब ए एस एम टी टेन आया था तो असेसी ने उसका उत्तर नहीं दिया था। अब मैंने असेसी से पूछा कि साहब इसका उत्तर क्यों नहीं दिया, तो इन्होंने कहा सर ए एस एम टी टेन का जब उत्तर देता हूँ तब एक बार आप दस हज़ार रुपये फीस मांग लेते हो, और जब डिपार्टमेंट जाता हूँ तो डिपार्टमेंट में भी कुछ फीस लग जाती है। डिपार्टमेंट की फीस समझ रहे हो ना तुम, कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना। हाँ, इसके बाद सर जब आप डी आर सी जीरो वन आता है, A D R C zero one A आता है या D R C zero one आता है, तब आपकी फीस देता हूँ पच्चीस हज़ार, और फिर डिपार्टमेंट में भी लग जाती है, ठीक है ना, डिपार्टमेंट की फीस पच्चीस हज़ार। तो मैं क्या करता हूँ, ए एस एम टी टेन का रिप्लाई नहीं देता, मैं सोचता हूँ ये वाली फीस बचा लूँ, ठीक है ना, यही आप लोगों को दे दूँ। भाई ऐसी थिंकिंग गलत है। जो मैटर निचले स्तर पर निपट जाए उसे वहीं निपटा दो, ऐसा मेरा मानना है। अरे सर अधिकारी को दिक्कत हो जाती है कई बार, अधिकारी चेंज हो जाते हैं, ठीक है ना, वो गड़बड़ हो जाती है सर, दो बार खर्चा लग जाता है, ठीक है ना, सीए साहब का भी और डिपार्टमेंट का भी। हाँ डिपार्टमेंट की फीस होती है ना भाई, बताओ ना कमेंट बॉक्स में लिख के, आपकी स्टेट में होती है डिपार्टमेंट की फीस या नहीं होती? डिपार्टमेंट की फीस का मतलब आने जाने का खर्चा, वहाँ पर इतनी देर बैठते हो तुम, ठीक है ना, वेटिंग टाइम लगता है, खाने पीने का खर्चा, समझ गए ना मेरी बात? हाँ सर समझ गए। तो भाई इस तरह के Notice जो ये बीस बीस लाख रुपए के आ रहे हैं, इससे क्लाइंट परेशान है। इसका रिप्लाई कैसे देना है मैंने आपको बता दिया। आप अपने सारे Creditors का, ठीक है, लेजर अकाउंट निकालो और उसमें देखो वन एट्टी डेज कहाँ कहाँ फॉलो नहीं हुआ। पहले तो एग्जैक्ट अमाउंट निकालो, फिर वन एट्टी डेज पे भी ना फाइट कर सकते हो, क्योंकि वन एट्टी डेज का जो कानून है वो पूरी तरीके से स्पष्ट नहीं था पहले, ठीक है, जिस पीरियड का ये Notice आया।
तो 180 डेज के अंदर डिमांड निकालना अभी मेरे हिसाब से इतना औचित्य नहीं है। आप इसे रिप्लाई करो, अपील में जाओ, क्या पता ये मैटर आपका छूट जाए, समझे मेरी बात को, ठीक है ना। क्योंकि 180 डेज वाली कंडीशन का जो लो फ्रेम है या जो रूल फ्रेम है, जिसे हम अपने कोर्स में बताते हैं, जिसे हम अपने कोर्स के अंदर बताते हैं, ठीक है। कोर्स ऐप Download कर लो, वहाँ से देख लेना, तो वहाँ पर आपको पूरा डिटेल में हम ये चीज़ समझाते हैं, समझ आ गई। और हाँ, ये G S T R nine और नाइन सी कैसे भरनी है, इसके लिए हमने वेबिनार रखा है, ठीक है ना, तो उस वेबिनार को ज्वाइन कर लेना। और अभी तक किसी ने अगर इस बुक का ऑर्डर नहीं करा है तो इसे ऑर्डर कर देना, क्योंकि इसकी फिजिकल कॉपी खत्म होने वाली है, ठीक है। इसके बाद इसकी फिजिकल कॉपी नहीं छपवाएंगे, अगले साल छपवाएंगे नए एडिशन में। इस एडिशन की फाइनेंशियल ईयर 22-23 की फिजिकल कॉपी खत्म होने वाली है, इसे पढ़कर 9 और नाइन सी भरना वो कभी गलत नहीं होगी। कमेंट बॉक्स में लिखकर बताओ वीडियो कैसी लगी। इस वीडियो को देखने के लिए आपका दिल से धन्यवाद। Thank you for watching.